यहां पे हमारे क्या है यह ओप्षिन है देखिए according to first law of thermodynamic first law of thermodynamic delta H किसके बराबर होता है delta U plus del NGRT के बराबर होता है अभी सिक्वेशन में delta H को हम इधर ले आते हैं और इसको हम इधर ले आते हैं यहां पे तो हमारी equation क्या बनेगी delta U minus delta H equal to minus del NGRT यह हमारी क्या बनेगी equation यह हमसे question में पूछा गया है तो किसके बराबर है minus del NGRT यहां पे delta NG क्या है number of change in number of moles number of moles क्या होता है किसके बराबर होता है number of moles of product minus number of moles of reactant product में देखे हम number of moles किसके देखते है gas के देखते हैं यहां पे भी solid है यहां पे कोई reactant में कोई gas नहीं है product में एक gas है यहां पे कितने number of moles है 3, तो कितना आ जाएगा 3-0 किसके बराबर आ जाएगा 3 के बराबर आ जाएगा delta NG क्या है 3 यहाँ पर देखे क्या था minus del N RT, del N कितना आया है minus 3 आया है और RT, यह हमारा क्या बन जाएगा, answer बन जाएगा, minus 3RT देखे इसमें सही अंसर क्या है, answer 1 minus 3RT यहाँ पर है, तो सही अंसर क्या answer, 1 यहाँ पर सही अंसर है Everyone, thanks for watching my video अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आएगे, तो वीडियो को लाइक और शेर जरूर कीजिए और वीडियो को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिए Thank you